Everyone, welcome to my channel. हर इंसान को जज कर लिया जाता है उसके प्रेजेंट को देखकर, लेकिन लोग कहते हैं कि कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। कारण जब हम उसके फ्यूचर को जानते नहीं हैं तब भला कैसे उसके प्रेजेंट को देखकर हम उसके फ्यूचर का प्रेडिक्शन दे देते हैं। यानी आज जिसे हम समझते हैं कि वो कुछ भी नहीं है, हो सकता है भविष्य में वो सब कुछ बन जाए और इस मुकाम पर पहुंच जाए, एक ऐसी मंजिल उसने पार कर ली हो भविष्य में जाकर जिसकी कल्पना भी आज हम नहीं कर पा रहे हैं। केबीसी एक ऐसा मंच जहां पर ये बात साबित होती है कि मिट्टी के घरों में रहने वाले एक इंसान जिसके पास असीम ज्ञान है, उसे अचानक से एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाता है कि रातों रात उसका भाग्य खुल जाता है, जीत जाता है वो, और उसकी तकदीर में बदलाव यहीं से स्टार्ट हो जाता है। अचानक से इंसान ने सोचा नहीं, लेकिन मेहनती इंसान जब अपने जीवन में आगे बढ़ता जाता है, कब जीवन में किस समय टर्निंग पॉइंट आए और वो एकदम नीचे से ऊपर पहुंच जाए, ये शायद उसे भी पता नहीं चलता। लेकिन लोग प्रेजेंट को जज करते हुए फ्यूचर के बारे में बतलाते हैं कि अगर ये आज कुछ नहीं कर रहा है, अगर ये आज कुछ नहीं है, कल भला इसके पास ऐसा क्या चमत्कार हो जाएगा कि सब कुछ आ जाएगा। इसी में छिपी होती है भगवान की वो करिश्मा, भगवान का वो करिश्मा जो वो दिखलाते हैं टाइम टू टाइम। कल्कि अवतार कलयुग के सुपर हीरो, कारण उनके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं, लेकिन उनका अपना डिवाइन विजडम और उनकी अपनी divine power miracle create करेगी कलयुग में। उनके पास वो पावर कि वो कोयले को भी हीरा बना दें। इंसान ऐसा ही है। अगर इंसान के पास वास्तव में उसकी मेंटल पावर बहुत स्ट्रांग है तो इंसान कुछ ना होते हुए भी शिखर पर पहुंच सकता है, बुलंदियों के उस शिखर को छू सकता है जहां पर कि अच्छे-अच्छे इंसान नहीं पहुंच सकते, या यूं कहिए पावरफुल जो पैसे रुपए के से ज़्यादा पावरफुल हो या जो फिजिकल पावर वाले हों, यानी मेंटल पावर, इंटेलिजेंस इंसान के अंदर वो गुण होता है जिससे वो बहुत बड़ी-बड़ी मंजिलों को आसानी से छू लेता है। कल्कि अवतार भी आज अदृश्य रूप में अपना कार्य कर रहे हैं।
लोगों के सामने आगे आकर सोशल मीडिया पर अपना बखान नहीं कर रहे हैं। आज जो सोशल मीडिया का ज़माना है, हर कोई उससे जुड़ना चाहता है और हर कोई अपने वीडियोस को अपलोड करके वाह वाही लूटना चाहता है या रातों रात अरबपति बनना चाहता है। लेकिन जब तक कल्कि अवतार की मर्ज़ी नहीं, तब तक पत्ता भी कलयुग में यहाँ से वहाँ नहीं हो सकता, क्योंकि उनकी डिवाइन विज़न और उनका शार्प विज़न हर तरफ है मौजूद और उन्हीं की निगरानी में इस यूनिवर्स में हर कार्य चल रहा है। तो मैं जो बात कर रही हूँ कि कल्कि अवतार के पास वो ताकत है जो एक साधारण इंसान को भी विशेष बना दे, यानी जिस इंसान को लोगों ने इग्नोर किया, रिजेक्टेड किया, जिनको कोई काम नहीं दिया गया, हो सकता है फ्यूचर में जाकर उसे न सिर्फ मान प्रतिष्ठा मिले बल्कि पैसे रुपयों से भी और हर चीज़ से उसे सृष्टि इस तरह से उपहार दे कि वो इंसान ज़ीरो से हीरो बन जाए। यानी वो कुछ नहीं था, लोगों का ध्यान भी उसकी तरफ नहीं जा रहा था, लेकिन अचानक से ऊपर वाला अपनी कृपा बरसाता है और वो बन जाता है धूल से फूल। यानी कमल जो कीचड़ में खिलता है, लोग कमल को बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, कीचड़ में रहकर भी वो अपनी अलग नई पहचान बनाता है। तो कलयुग में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि कलयुग में, कलयुग के कीचड़ में, कलयुग की गंदगी में, इस गंदगी भरे युग में जन्मे तो हैं, लेकिन अपने गुणों से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब हुए हैं और आगे भी कामयाब होंगे। तो कल्कि देव के पास, कल्कि भगवान के पास वो divine power, वो डिवाइन एनर्जी जो एक कोयले को भी हीरा बना सकती है, क्योंकि आसान नहीं है एक साधारण इंसान को एक विशेष इंसान के रूप में परिवर्तित कर देना। इसके लिए बहुत बड़ा बड़ी मेहनत होती है और इंसान के अंदर वो क्वालिटी होनी चाहिए कि वो अपने गुणों के कारण आगे जाकर कुछ इस तरह का मंजिल हासिल कर ले जो आज तक किसी ने नहीं की है। रिसेंटली जब आपने छत्तीसगढ़, एमपी और राजस्थान के सीएम का चुनाव देखा तो आपने यही नोटिस किया होगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने उन लोगों को जो कि पॉपुलर हैं, बहुत अधिक क्वालिफाइड हैं, बहुत पैसे रुपयों से रिच हैं, जो एकदम फेमस फेसेस हैं, जो बहुत एक्टिव हैं सोशल मीडिया पर, या जिनका नाम, शोहरत, दौलत सब कुछ सोशल मीडिया पर है और लोग बहुत बड़े बड़े फॉलोअर्स, बहुत ज़्यादा नंबर्स में उनके फॉलोअर्स हैं, उन्हें छोड़कर किसी तीसरे को, साधारण इंसान को जो भीड़ में खड़ा हुआ है, उसे पीछे से आगे लाकर जो अपनी साधारण सी गाड़ी में पहुंचा कि वहाँ पर सीएम का चुनाव होने वाला है तो उसका तो कोई रोल ही नहीं हो सकता। अचानक से मिनटों में उसकी तकदीर बदली। साधारण गाड़ी को छोड़कर वो सीएम की गाड़ी में सवार हुआ, उसके पीछे गाड़ियों का काफिला, सिक्योरिटी उसे मिल गई और रातों रात मिनट बदलते उसकी तकदीर बदल गई। इसलिए इंसान को न अपने कर्म छोड़ने चाहिए, ना ही अपनी मेहनत। कब आपके सही कर्म और आपकी मेहनत रंग लाएगी और किस तरह से कल्कि भगवान की कृपा से आपकी किस्मत में बदलाव होगा और आप बिल्कुल निचले स्तर से ऊपर लेवल पर, हायर लेवल पर पहुंच जाएंगे, इसका ज्ञान भी या इसका अनुमान भी इंसान को नहीं हो पाता। लेकिन जब, जैसा मैंने कहा है और हमेशा कहती हूँ कि कल्कि भगवान जब कलयुग में हैं तो हर किसी पर उनकी पैनी निगाह है और कर्मों के अकॉर्डिंग ही हर इंसान को सफलता या असफलता मिलती है। लेकिन असफलता से घबराना नहीं चाहिए और सफलता की दिशा में हमेशा हमें अग्रसर होने का प्रयत्न करना चाहिए। Thank you very much for watching my video.